नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Haryana में विधानसभा चुनाव के लिए महज कुछ ही दिनों का समय बाकी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में नाराजगियों का दौर खत्म नहीं हो रहा है, बल्कि नाराजगी इतनी कदर बढ़ जाती है, इस कदर बढ़ जाती है कि अब प्रचार प्रसार से भी दूरियां दिग्गज नेता बनाते हुए दिखाई देते हैं। दरअसल जिस दिग्गज नेता का जिक्र किया जा रहा है वो महेंद्रगढ़ से विधायक रह चुके rambilassharma का है। rambilassharma वो चेहरा हैं जो भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेताओं में गिने जाते हैं। वो चेहरा है जो महेंद्रगढ़ से लगभग पांच बार विधानसभा का चुनाव जीते हैं। वो चेहरा है जो पचपन साल की राजनीति में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े रहे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसे वक्त पर उनका साथ छोड़ा जब उन्हें भारतीय जनता पार्टी की जरूरत थी, यानी कि टिकट महेंद्रगढ़ से rambilassharma को नहीं दिया गया। नाराजगी इस कदर कि रोते बिलखते हुए rambilassharma नजर आए। rambilassharma ने ये तक कह दिया कि समय सबका आता है। rambilassharma ने ये तक कह दिया था कि भारतीय जनता पार्टी को छोड़ने का समय आ गया है। लेकिन nayabsinghsaini जो मुख्यमंत्री हैं सूबे के, उनसे मुलाकात के बाद rambilassharma अपना फैसला बदल देते हैं, भारतीय जनता पार्टी में नजर आते हैं, लेकिन एक काम अभी तक करते हुए नजर नहीं आए हैं, वो काम है प्रचार करना। दरअसल राव इंद्रजीत की बेटी उनके तमाम समर्थक प्रत्याशियों के लिए खुद rambilassharma प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लेकिन महेंद्रगढ़ से उतारे गए कंवर सिंह यादव के लिए rambilassharma ने दूरियां बना रखी हैं। प्रचार प्रसार करने महेंद्रगढ़ नहीं दिखाई देते हैं, बल्कि अटेली पहुंच जाते हैं, अहिरवाल बेल्टों में चुनाव प्रचार करते हैं। यह दर्शाया जा रहा है कि कंवर सिंह यादव के खिलाफ अभी rambilassharma है। नाराजगी अभी भी जग जाहिर नहीं हो रही है, लेकिन नाराजगी अभी भी बरकरार है और इस नाराजगी को दूर एक बड़े पद के आधार पर दिया जा सकता है और इस नाराजगी को दूर किसी बड़ी जिम्मेदारी को देने के साथ किया जा सकता है। अब देखना होगा भारतीय जनता पार्टी कोई बड़ी जिम्मेदारी rambilassharma को देती हुई नजर आएगी या ये नाराजगी विधानसभा चुनाव के परिणाम के बाद और भी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आएगी। आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देश और दुनिया की बाकी और तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।